एक कुश्चन आता है परत्यक्षण एक चैनात्मक परकिरिया है इसकी ब्याक्या गरें परत्यक्षण यानि रिसप्सन यह बहुत इंट्रेस्टिंग चैप्टर होने वाला है तो उम्मीद है कि आपको समझ में बहुत ही आएगा क्योंकि इस चैप्टर का नाम ही है सनवेदा परत्यक्षण और इसका एंसर देखते हैं कि पर्चप्षण इस इस सलेक्टिव प्रोसेस और इसकी हमें ब्याक्या करने परत्यक्षण एक चैनात्मक मान्सिक परकिरिया कैसे किसी भी समय अनेक को उधिपक्षण हमारे ग्यान इंद्रिया को उत्यजित करते हैं प्रंतों कि इसका मतलब हुआ कि पर्च्षण में नहीं कर पाते हैं कि हम उन्हें को अभीरूची इयादत प्रेणना आधिक अनुसार द्यान देते हैं जिसके फॉल्सवरुपुस उधिपक्षण का प्र्तियक्षण में होता है ऐसा भी होता है कि वस्तु या उदिपक में कुछ खास-कास गूंड होते हैं जिसके कारण हम उसकी और द्यान दे देते हैं और फिर उसका प्रत्यक्षण हमें हो जाता है कि असके प्रवोस् 9.67 बढ़े-बडे अक्षणों में कुछ लिखा होता है उस पर अमारे द्यान बहुत जल्रॉसड चला जाता ह। कि और हम उस साइन बोड का प्रच्छना बहूत जल्द कर लें एसा इसलिए होता है क्योंकि पर दिश्चन a अधमक उता हैं प्रनिसक कर फदक सूरूप हम कह सकते निसक्र 270 के तौर पर एक पर शैकर अधमक मांसिक पर करिया है जिसमें उदिपकों का द्वारा उत्पन सन्वेदन का हम अर्थ नहीं जोड़ते हैं बलकि अपने पुर्वन बूती के संदर्व में उसकी ब्याक्या भी करते हैं कि एवं उसके कुछ खास नियमों के अधार पर एक संगठित रूप भी देते हैं तो परत्यक्षण को मात्र सन्वेदन प्लस का अर्थ नहीं किया जा सकता हाला कि कुछ लोगों का सुरू में ऐसा ही विचार था तो परत्यक्षण एक चाइनात्मक पर करिया है और यह डिपेंड करता है कि हमारा द्यान किसी भी चीज के लिए कैसा है किस चीज के बारे में हम कितना ज्यादा सोच रहे हैं यह बहुत ज्यादा मैटर करता है